और दोस्तों क्या हाल जाल है आज की इस पीडियो में आपको वात होंगा How to connect OTG device यानि कि इस device के साथ external keyboard, mouse और pen drive जैसा OTG device connect कैसे करें दोस्तों सबसे पहले हम इसके सथ pen drive connect करेंगे उसके बाद mouse और keyboard connect करके दिखाऊंगा आजकल मार्केट में कहीं तरह की pen drive देखने को मिलते हैं हमरे पास जो pen drive है उसके एक तरफ type C port और दूसरे तरफ type A port दिया गया है type C port से बहुत असन इसे connect कर सकते हैं अगर आपके पास pen drive में केवाल A port है तो इस phone के साथ connect करने के लिए एक type C to type A port और रेप्टर खरीदना पड़ेगा जिसका best file लिंक इस वीडियो के डेस्क्रिशन पर दिया हुआ है दोस्तो इस device में OTC settings by default on रहते हैं pen drive connect करने के बाद एडिट करने में थोरा समाई लेगा और depend करेगा pen drive कितिना भरा हुआ है उसके उपर pen drive detect करते ही उपर में एक notification आएगा explore पे टैप करके pen drive का file एक्सेस कर सकते है और eject पर टैप करके pen drive को safely इस device से रिमूब कर सकते है हार बर mobile से discount करने से पहले eject करना होते है नई तो pen drive के अंदर सबी file corrupted हो जाएगा इस pen drive को file manager से भी access किया जा सकते है file manager ओपन करने के बाद recent टैप के नीचे usb storage connected इस पर टैप करते ही pen drive का all file ओपन हो जाएगा दोस्तो इसी तरीके से कोई भी ssd और external hard drive कर सकते है इसके लिए कोई भी special settings on करने का अब हो सकते नहीं है दोस्तो अब हो आपको दिखाएंगे keyboard और mouse इसके सथ connect कैसे करें keyboard और mouse का input के बेल यह type का होता है phone के साथ connect काने के लिए type C to type A port अलग adapter चाहिए मेरे पास एक Bluetooth keyboard और mouse का set है यह उनका receiver है इस receiver को adapter के साथ connect करके जैसी हम phone के साथ connect करेंगे वो अपने आप चालू हो जाएगा गाइस अगर phone में display खाराब हो जाए तो mouse और keyboard कानेट करके phone को ऐसे ही चाला सकते है तो दोस्तो उम्मीद करते हो कि एफ वीडियो आपके लिए बहुत हिलफूल था तो हम अदे वीडियो देगने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया